बड़ी खबर मिल रही है, उसका रुख करते हुए बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे का बड़ा दावा है, शिबू सोरेन नहीं चाहते हैं कि चंपई सीएम बने। ये बड़ा दावा निशिकांत दुबे की तरफ से कहा गया है। निशिकांत दुबे अक्सर मुखर रहते हैं और बड़ी बेबाकी से अपनी बातें रखते हैं। ऐसे में बीजेपी के सांसद हैं निशिकांत दुबे, उनका एक बड़ा दावा है। उन्होंने कहा कि शिबू सोरेन नहीं चाहते हैं कि champai soren सीएम बने। हालांकि champai soren जो हैं वो शिबू सोरेन के काफी करीबी माने जाते हैं और न केवल शिबू सोरेन के बल्कि बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे का बड़ा दावा है और champai soren की तरफ से भी कहा गया है कि वो राज्यपाल से मुलाकात करने पहुंचे हैं, लेकिन सरकार बनाने का फिलहाल वक्त राज्यपाल की तरफ से नहीं दिया गया है। ऐसे में क्या कुछ लिखा गया है राजनीतिक पटल पर झारखंड के और क्या बदलाव आने वाला है आज से लेकर के कल तक में, क्योंकि बीजेपी जो है वो भी अपने विधायक दल की मीटिंग बुला रही है कल सुबह 11 बजे। ऐसे में क्या झारखंड के समीकरण बदल जाएंगे, क्या जो विधायक हैं वो टूट जाएंगे, आगे की रणनीति बीजेपी कैसे सेट करती है, लगातार नजर बनी हुई है। लेकिन फिलहाल अपडेट यही, बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे का बड़ा दावा है। उनकी तरफ से कहा गया champai soren जिन्हें मुख्यमंत्री बनाने की बात हो रही है, दरअसल शिबू सोरेन नहीं चाहते हैं कि champai soren सीएम बने।
मुझे उम्मीद है कि उन्हें कल आमंत्रण भेजना चाहिए, और ना अगर आमंत्रण ना भेजे, देरी तो है, मैं आपकी बात से असहमत नहीं हूँ, लेकिन फिर भी दोबारा हम सबों ने आग्रह किया है।
ये आमंत्रण क्यों नहीं मिल रहा है आप लोगों को? हाँ हाँ,
उन्होंने कहा कि जल्द आपको आमंत्रण देंगे।
बीजेपी का क्या रोल देख रहे हैं आप?
अभी क्या आपको लगता है?
बीजेपी की कल 1:30 बजे विधायक दल की बैठक होने वाली है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी आज से नहीं, विगत 4 वर्ष से वो बेचारी तो अपने जी लपलपा रहे हैं लोग, उनके लोग तो चाहते हैं कि हम जल्दी सत्ता तक पहुंचे।
हाँ, क्या खरीदने की कोशिश की गई है बीजेपी की ओर से आपके विधायकों को?
देखिए, हमारे विधायक एक साथ है, हमारे विधायक कोई खरीदे नहीं जा सकते, मैं गारंटी दे सकता हूँ। चलिए आप
तो देखिए इस वक्त जो सियासी हलचल है, जो गहमा गहमी है वो तेज हो चुकी है। जो तमाम विधायक हैं वो हैदराबाद शिफ्ट किए जा रहे हैं और इस वक्त रांची एयरपोर्ट से ये तस्वीरें सर्वेश पाठक मेरे सहयोगी आप तक पहुंचा रहे हैं। अंदर विधायक हैं और उन्हें एयरलिफ्ट करने के लिए 2 चार्टर्ड प्लेन वहां पर मौजूद है। इसी बीच बीजेपी के सांसद हैं निशिकांत दुबे, उनकी तरफ से बड़ा बयान है। वो कह रहे हैं कि शिबू सोरेन नहीं चाहते हैं कि champai soren सीएम बने। हालांकि कल्पना सोरेन पे जो है ये पूरी बातचीत अटक चुकी थी, उसके बाद ही champai soren का नाम लिया गया।
आपको दे दिया है और सभी लोग जो 43 लोग हैं वो सब लोग साथ हैं, कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। नहीं, भरोसा पूरा है। भरोसा भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार और उसकी गुलाम एजेंसियों पर नहीं है। कब क्या करेगी किसी को पता नहीं होता। देश में सिर्फ गैर भाजपा शासित राज्यों में ही सारी कार्रवाई ईडी की होती है। ईडी और कहीं क्यों नहीं इस तरह की कार्रवाई करती है।
बिल्कुल, राज्यपाल जी जब तक नहीं बुलाएंगे तब तक हम गुहार लगाने लगातार जाते रहेंगे। संविधान के संरक्षक है, राज्य में क्या स्थिति बनी हुई है उनको समझना पड़ेगा। जब माननीय मुख्यमंत्री जी ने इस्तीफा दे दिया, हमने समर्थन पत्र समर्पित कर दिया, आप लोग जिनको हम चौथा स्तंभ मानते हैं उनके सामने तमाम विधायकों को प्रस्तुत कर दिया, तो हमें लगता है अब आमंत्रण देने की बात है। आज मिले हैं, कल निश्चित रूप से बुलाएंगे।
दुबे का भी इसी बीच बड़ा दावा है कि शिबू सोरेन नहीं चाहते हैं कि चंपई सीएम बने, लेकिन कल्पना के नाम पर मुहर नहीं लग गई है। पारिवारिक जो कलह है वो सामने आ गई। अब ऐसे में क्या कुछ फैसला होगा शिबू सोरेन का और झारखंड की राजनीति किस ओर करवट लेगी?